दोस्तों क्या होगा अगर हम अमेरिका, चाइना और इंडिया में बने हेलमेट को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रख देंगे तो कौन सा हेलमेट इसके नीचे टिक पाएगा? दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि hydraulic press कितना ज्यादा powerful होता है ये किसी भी चीज को आसानी से तोड़ सकता है दोस्तों जब सबसे पहले अमेरिका में बने helmet को इसके नीचे रखा गया तो लगबग 3 तन वजन पढ़ते ही ये helmet पूरी तरह से तूट जाता है उसके बाद जब चाइना में बने helmet को इसके नीचे रखा गया तो ये helmet भी एक टन वजन पढ़ते ही तूट जाता है उसके बाद जब भारत में बने मजबूत helmet को hydraulic press के नीचे रखा गया तो लगबग 5 तन का pressure पढ़ते ही ये helmet भी तूट जाता है